क्या आप भी अपने लिए एक affordable, safe और शांदार features वाली कार चाहते हैं? अगर आपका जवाब हाँ है तो देखते रहे हमारी ये वीडियो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल टॉप 10 हिंदी में इस वीडियो में हम आपको बताएंगे इंडिया की टॉप 10 affordable और effective cars जो market demand और customer satisfaction में सबसे उपर है अगर आप कार्स के बारे में कुछ भी नहीं जानते तो भी हमारा ये वीडियो आपकी smart choice में मदद करेगा हाँ, गाड़ी चलाते समय seat belt पहनना जरूरी है याद रखें वैसे तो कार्स को बहुत तरीकों से आखा जा सकता है लेकिन इस वीडियो में हम ज्यादा affordability में सबसे अधिक performance और satisfaction देने वाली कार्स को रख रहे हैं पंदरा सालों से भारती सड़कों पर चल रही ओल्टो को सभी लोग जानते हैं कम पैसो में एक अच्छी कार का सुक केवल ओल्टो ही दे सकती है मारूती सुसुकी की ये कार की price धाई लाग से शुरू होती है और model के अनुसार बढ़ाई भी जा सकती है इस कम बजट की कार में AC और non-AC model दोनों आते हैं माइलेज की अगर बात करें तो अल्टो भारत की सबसे किफायती कार्स में से एक है 24 किलोमेटर प्रती लीटर इसका एवरेज है और CNG में तो ये 33 किलोमेटर प्रती केजी की बहतरीन एवरेज देती है वैसे तो कार मारकेट में रेनो कमपनी अपनी SUV के लिए फेमस है लेकिन उसकी पहली और एक मात्र एफोर्टिबल कार क्विड है ये कार अपनी प्राइस रेंज में किसी लक्शिरी से कम नहीं क्योंकि 2.6 लाग से शुरू होने वाली क्विड में हर प्रकार की सुविधा का ख्याल रखा गया है सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए इसमें खास seat belt और rear parking mirror भी है कार बनावट में बस्बूध है और इसका डिजाइन भी कीमल के अनुसार बेहत अच्छा है इस कार के साथ में tires और internal facilities में कई accessories भी दी जाती है ये कार market segment में नई है और इसलिए इस पर कई सारे offers दिये जाते है अगर आप एक sporty look की कार पसंद करते हैं तो Hyundai की i20 खरीच सकते हैं क्योंकि high-tech features के साथ fully loaded ये कार middle class segment के लिए एक बड़ी option है इस कार में कई सारी accessories प्रोवाइड की जाती हैं जैसे आराम दायक armrest, bottle और sunglass holder सेफटी का भी खास ध्यान रखा जाता है steering wheel, remote controls और mobile connectivity इस कार को user friendly मनाती है एक middle class समान family के लिए कार सबसे smart decision है ये कार की गीमत 5.5 लाग से शुरू होती है साथ, Swift लंबे समय से market में अपना दबदबा कायम रखने वाली मारूती Swift अब भी buyers की top choice में बनी हुई है 2005 में launch किये गए मारूती के इस model में अब तक कई सारे बदलाफ किये गए है नई Swift में automatic gear, smart key, automatic climate control जैसी कई सुविधाई उपलब्ध है अगर आप चाहें तो बिना जाबी के push start का भी यूज कर सकते है ये कार ना सिर्फ technology driven है बलकि mileage में भी किफायती है कमपनी के अनुसार 22 km प्रती लीटर का average देती है मारुती सुजुकी कमपनी ने तुनिया भर में इस कार के 10 लाख मॉडल बेचे है और इसकी कीमत 5.4 लाख से शुरू होती है 6. मारुती सुजुकी बलेनो 5.5 लाख की showroom price वाली बलेनो एक शानदार option है इसका pickup और output इस segment में सबसे अच्छा है ये ना सर्व खरीदने में अच्छी choice है लेकिन इसका average भी 28 km प्रतिल लीटर का है इस कार का interior और dashboard का लोग वाकई में लाचवाब है ये 5-seater गाड़ी, manual और automatic दोनों gear segment में available है 1200cc का engine इसे तेज रफतार देता है इस कार के basic models में driver airbag देने वाली ये एक मातर कार है इसकी EMI केवल 9000 रुपे से शुरू होती है और ये fully loaded air conditioned और automatic है 5-desire अगर desire को इंडिया की सबसे पसंदीदा mid sedan कहा जाए तो गलत नहीं होगा desire की एक लाग से अधे कार सेल हो चुकी है और ये नंबर बढ़ता ही जा रहा है जब ये कार launch की गई थी तब से आज में इसमें कई बदलाव किये जा चुके है जिसमें सबसे बड़ा automatic gear transmission का है मतलब आप manual के साथ automatic भी available है इस कार का average 22 km प्रती लीटर का है जो किसी भी compact sedan की range में सबसे अधिक है सेफटी को ध्यान में रखते हुए इसमें दो airbags दिये गए है Desire models के price 5.6 लाग से शुरू होते हैं और 9.5 लाग रुपे तक जाते हैं ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इसमें कई सारे variants मौझूद है Desire एक affordable luxury है जब March 2016 में ब्रेजा को launch किया गया था तब इसकी 6 महीनों की pre-booking पहले ही चल रही थी आप इस ही बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि customers के बीच इस car की popularity कितनी है 7.6 लाग से 10.5 लाग तक की range में आने वाली ये car हर तरह से एक best buy है क्योंकि इसका 1200 CC का engine इसे अच्छा power और pickup देता है और वहीं इसका efficient fuel consumption इसे low maintenance बनाता है कंपनी के अनुसार ये car 24 km प्रतिल लीडर का average देती है इसमें manual और automatic gear system है और ये cable diesel models में ही available है क्योंकि ये car एक बड़े price range में available है इसलिए customer अपने comfort और budget के अनुसार variants में से चुनाफ कर सकते हैं 3. Honda Amaze Honda की Amaze compact sedan category को affordable बनाने वाली गार है Fully automatic gear transmission और शांदार look के साथ ये car एक शांदार option है Honda का powerful engine और diesel model का combination इस segment में किसी के पास नहीं ये car petrol में 20 और manual में 18 का average देती है Safety को धियान में रखते हुए इसमें rear view mirror, दो airbags और standard body structure को रखा गया है Amaze में 4 variants आते हैं जिनके specification और features भी अलग है इसकी price 5.6 लाग से शुरू होती है जो अलग-लग variants के साथ बढ़ती जाती है 2. Hyundai Creta Creta को launch करने के पीछे company का target compact SUV market को capture करने का था किवाइदी दामों में Creta एक complete SUV है जो एक छोटी और बड़ी family को कहीं ले जाने के लिए एक luxury offer है साथ color में आने वाली Creta की कीमत 9.5 लाग से लेकर 15 लाग तक के बीच है इसका mileage 14-22 km प्रति लीटर के बीच आता है जो कि एक SUV के हिसाब से अच्छा है इसमें कई सारे variants है और इसलिए luxury के अनुसार price में भी फर्क है और इसमें विशेशता ये है कि ये दोनों transmission में आती है ये एक fully automatic और luxury drive है एक महिंद्रा Scorpio SUV सेग्मेंट के सारे record अपने नाम कर चुकी Scorpio को किसी introduction की जरूरत नहीं है महिंद्रा की star performer car, Scorpio, sales और performance दोनों में ही सबसे आगे है 2500cc के powerful engine के कारण इसका pickup और performance बहुत अच्छा है ये केवल manual transmission में आती है और कई सारे variants के साथ customers को इस car में बहुत choice है 9.5 लाग से 15.5 लाग तक की range में ये एक affordable luxury SUV है इसकी EMI 19,000 रुपे से शुरू होती है और safety तथा अनने specification सभी segment में best है वैसे तो market में इसे XUV और दूसरी कार से competition बना हुआ है लेकिन फिर भी ये market share के हिसाब से अब तक की सबसे ज्यादा sold और loved SUV रही है तो आप इसमें से कौन सी कार लेना चाहेंगे? अपनी पसंद हमें comment section में जरूर बताएं और देखना ना भूलें हमारे दो नई train travel वीडियोस जिन पे हमने 5000 लाइक्स का लक्ष रखा है आज के लिए इतना ही दोस्तों फिर मिलते हैं तब तक हमारे चैनल को लाइक, शेर और सबस्क्राइब करना ना भूलें झाले पाले वीडियोस जिन चेमारे चैनल को लाइक्स का लिएर याइक्स का लिएक्स का लाइक्स का लगूलें